नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हमारे पास तीन Inverter हैं। पहला Inverter Livguard कंपनी का 2250 वीए में solar inverter है। दूसरा Inverter Smarten कंपनी का 2500 वीए एमपीपीटी टेक्नोलॉजी में है और तीसरा Inverter जो कि एक बहुत पॉपुलर और फेमस इस समय हो रहा है, EAPRO का 3000 वीए में एमपीपीटी टेक्नोलॉजी में। इन तीनों ही Inverter की पूरी testing, load capacity, charging capacity क्या है, Solar Panel कैपेसिटी क्या है, सभी कुछ दिखाने के लिए मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. Channel को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सबसे पहले हम आपको इनकी लोड कैपेसिटी ही दिखाते हैं। अपने टेस्टिंग मीटर को पहले हमने Livguard के 2250 वीए Inverter से कनेक्ट कर लिया है। स्विच को ऑन कर देते हैं। डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि Inverter की आउटपुट वोल्ट है 225। अभी कोई लोड हमने इस पर नहीं चलाया है तो नो लोड करंट भी आपको दिखा देते हैं। मीटर में यदि देख पा रहे होंगे तो इस Inverter का नो लोड करंट कंजप्शन 2.5 एम्पियर का है। टेस्टिंग मीटर के साथ लोड कनेक्ट कर देते हैं। Inverter पर 400 वाट लोड हमने डाल दिया है। आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि 222 वोल्ट है। लोड को 1000 करते हैं। इस समय लोड 1000 वाट का हमने कर लिया है और आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि 213 वोल्ट हैं। लगभग 10 वोल्ट की ड्रॉपिंग आई है 1000 वाट पर। और अब लोड को बढ़ाकर इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी तक ले जाते हैं। 1460 वाट का लोड चल रहा है। Inverter ओवरलोड की विसिल दे चुका है और आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि 180 वोल्ट आउटपुट की है। एक अच्छी परफॉर्मेंस Inverter दे रहा है। डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि ओवरलोड लिखा हुआ आ रहा है और लोड 1500 हमने कर दिया है। 170 वोल्ट रह गए हैं और यह इसकी मैक्सिमम लोड सीमा है। और 1500 वाट लोड पर यदि एसी के हम एम्पियर देखते हैं तो 8.6 एम्पियर का एसी का लोड यह चला रहा है। डीसी के एम्पियर भी दिखा देते हैं। मीटर में यदि आप देख पा रहे होंगे तो इस समय डीसी के 83 एम्पियर कंज्यूम हो रहे हैं। और अब Smarten के Inverter की टेस्टिंग भी करते हैं। टेस्टिंग मीटर को Smarten के 2500 वीए से कनेक्ट कर लिया है और इसको ऑन कर देते हैं। और क्योंकि लोड का स्विच अभी हमने ऑफ रखा है तो नो लोड पर इसके आउटपुट वोल्ट हैं 223 वोल्ट। नो लोड पर इसका डीसी कंजप्शन भी देख लेते हैं। मीटर में यदि देख पा रहे होंगे तो 1.9 एम्पियर के आसपास इसका नो लोड करंट है। लोड को चालू कर देते हैं। 400 वाट का लोड हमने चला दिया है। आउटपुट वोल्ट 220 वोल्ट है, कोई खास ड्रॉपिंग 400 वाट पर नहीं है। लोड को बढ़ाकर 1000 करते हैं।
लोड इस समय 1000 का कर लिया है और आउटपुट वोल्ट हैं 195, यानी 1000 वाट लोड पर लगभग 25 वोल्ट की ड्रॉपिंग यहाँ पर देखी जा रही है। और अब लोड को बढ़ाकर इसकी मैक्सिमम लिमिट तक ले जाते हैं। और दोस्तों 1370 वाट का लोड इस समय चल रहा है। आउटपुट वोल्ट हो चुकी हैं 163 वोल्ट, जो कि बहुत ड्रॉपिंग है और Inverter ओवरलोड की विसील दे रहा है। और यहाँ पर लिखा हुआ भी आ रहा है रिड्यूस लोड। और मीटर में इस समय देख रहे हैं तो डीसी से 78.8 एम्पियर का कंजप्शन हो रहा है और यह बंद हो गया है। और अब टेस्टिंग मीटर को तीसरे Inverter EAPRO के 3000 वीए से कनेक्ट कर लिया है। Inverter को ऑन कर देते हैं। अभी इस पर कोई लोड हमने नहीं चलाया है और आउटपुट वोल्ट 208 वोल्ट है। और मीटर में यदि देख पा रहे होंगे तो 1.2 एम्पियर का नो लोड करंट है। इससे लोड को कनेक्ट कर देते हैं। लोड 400 वाट कर दिया है। आउटपुट वोल्ट 207 वोल्ट है। वोल्ट में अभी तक कोई ड्रॉपिंग नहीं है। वोल्ट को बढ़ाकर 1000 करते हैं। लोड 1000 कर लिया है और आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि 200 है, यानी 1000 वाट लोड पर 8-9 वोल्ट की ड्रॉपिंग यहाँ पर हम देख रहे हैं। अच्छा परफॉर्मेंस कहा जाएगा। और दोस्तों एक चीज़ आपको यहाँ पर दिखा देना चाहते हैं, अक्सर व्यूअर पूछते रहते हैं कि 1000 वाट लोड पर एसी के कितने एम्पियर होते हैं। तो स्पष्ट यहाँ पर देख रहे हैं कि 1000 वाट लोड पर 5 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है और वोल्ट है 200 वोल्ट। तो वोल्ट और एम्पियर की यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो वाट आता है। और यदि 1000 वाट के लिए हम यहाँ 250 वोल्ट रखेंगे तो एम्पियर आएगा 4 एम्पियर। और अब लोड को बढ़ाकर इस Inverter की मैक्सिमम लिमिट तक ले जाते हैं। लोड इस समय 1800 वाट प्लस हमने कर लिया है और आउटपुट वोल्ट हम देख रहे हैं कि 185 वोल्ट है। करंट आप देख रहे हैं एसी का तो 9.68 एम्पियर का करंट फ्लो इसमें हो रहा है। और इस समय इसके डीसी के एम्पियर भी आपको दिखा देते हैं। और मीटर में यदि देख पा रहे होंगे तो 96 एम्पियर battery से कंज्यूम हो रहे हैं। अब हम इनकी चार्जिंग कैपेसिटी भी आपको दिखाते हैं। टेस्टिंग बोर्ड को हमने ग्रिड से जोड़ लिया है और सबसे पहले EAPRO 3000 VA को टेस्टिंग बोर्ड से कनेक्ट करते हैं। डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि यह Inverter 430 वाट से battery को चार्ज कर रहा है और battery के एम्पियर भी देख लेते हैं। मीटर में यदि दिख पा रहा होगा तो 13.4 एम्पियर battery को यह चार्जिंग दे रहा है। जिस समय battery डिस्चार्ज होती है उस समय यह 16-17 एम्पियर तक भी battery को चार्ज करता है। और अब Smarten Inverter की चार्जिंग देख लेते हैं।
400 वाट से यह Inverter Battery को चार्ज कर रहा है और मीटर यदि देख पा रहे होंगे तो 11.5 एम्पियर से यह battery को चार्ज कर रहा है। और अब Livguard 2250 को भी देख लेते हैं। और Livguard inverter इस समय 480 वाट से battery को चार्ज कर रहा है और मीटर में यदि देख पा रहे होंगे तो 12.2 एम्पियर से चार्जिंग चल रही है। इसमें चार्जिंग कम या ज़्यादा करने का यहाँ पर एक पुश बटन दिया गया है, हाई लो इस पर लिखा गया है। इसको ऑन करके देखते हैं कि चार्जिंग कितनी हो जाती है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 530 वाट से चार्जिंग चालू हो गई है और यहाँ 13.6 एम्पियर से चार्जिंग चल रही है। Livguard 2250 VA का Inverter solar inverter है, PWM technology में है, प्योर Sine Wave Inverter है और solar कंट्रोलर कार्ड 50 एम्पियर का है। दूसरा Inverter Smarten कंपनी का है, 2500 VA में है, MPPT technology में है। और तीसरा Inverter EAPRO कंपनी का 3000 VA में MPPT technology में PCU है। इसका MPPT solar controller card 80 ampere capacity का है। इस Inverter की 30 मंथ की ऑन साइट सर्विस है और इसका मार्केट प्राइस इस समय बाईस हजार रुपये का है। अलग-अलग जगह से अलग-अलग सेलर से दो चार सौ रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। इस Inverter की 24 मंथ की ऑन साइट सर्विस है और इस समय इसका मार्केट प्राइस सोलह हजार रुपये का है, दो चार सौ रुपये का अलग-अलग जगह से ऊपर नीचे हो सकता है। और Livguard के इस 2250 VA inverter की भी 2 साल की ऑन साइट सर्विस है और इसका मार्केट प्राइस इस समय 13,000 का है। और दोस्तों Solar के इन Inverter के संबंध में मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना और यदि कोई प्रश्न आपके मन में है तो कमेंट जरूर करना। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।